Hello friends, study basic 247 में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में linear linear inequation से रिलेटेड सम्स करेंगे। इससे मैंने पिछली वीडियो में मैंने इससे रिलेटेड जो भी बेसिक कॉन्सेप्ट से रूल थे उनको मैंने समझा दिया है। अगर आप लोगों ने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि सबसे पहले आप लोग वो वीडियो देख लीजिए, ठीक है, और फिर इस वीडियो को देखिए, जिससे कि आपके सारे डाउट्स पहले से क्लियर रहें और क्वेश्चन करने में आपको हेल्प मिलेगी उस जब सारे कॉन्सेप्ट आपको पता रहेंगे। तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो के अंत तक। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, ठीक है, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देर किए। देखिए पहला क्वेश्चन क्या दे रखा है। पहला क्वेश्चन है कि if x belongs to natural number find the solution set of inequations. तो हमें बताना है, ये एक, एक क्वेश्चन दे रखा है five x plus three is less than equal to two x plus eighteen, इसको हमें सॉल्व करना है। तो देखिए इसको सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे, सिंपल सा देखिए जितने भी जैसे जो वेरिएबल टर्म्स हैं, वेरिएबल टर्म्स मीन्स यहाँ लाइक टर्म्स को एक साथ कर देंगे। तो ये देखिए यहाँ पे टू एक्स है, इसको इधर आप ले आइए, ठीक है, हमें पता है ये प्लस है, पॉजिटिव मैंने रूल पढ़ा रखा है, ये पॉजिटिव है तो इधर जाके निगेटिव हो जाएगा। वैसे भी आपने इक्वेशन सॉल्व किया होगा हाई स्कूल में, तो मैं इतनी उम्मीद करता हूँ कि आपने नॉर्मल इक्वेशन भी सॉल्व किया होगा। तो अगर एक साइड से दूसरी साइड पे जाता है तो साइन चेंज हो जाता है, ये क्लास फोर फिफ्थ से पढ़ाया जाता है, ठीक है। तो यहाँ five x minus two x हो गया और यहाँ पे साइन वही लगा रहेगा, ठीक है, और ये क्या हो जाएगा एटीन, यहाँ पे प्लस में है पॉजिटिव में, इधर जाकर के ये माइनस थ्री हो जाएगा। तो ये क्या होने वाला है, फाइव एक्स में से टू एक्स आप माइनस करोगे तो कितना बचेगा, three x is less than equal to fifteen, ठीक है। तो यहाँ पे वैल्यू क्या आ जाएगी, x is less than equal to five. इसको सॉल्व कर लोगे, थ्री थ्री से डिवाइड कर दो या थ्री इधर भेज दीजिए तो वो फाइव आ जाएगा, x is less than equal to five. तो अब क्योंकि x belongs to natural number है तो इसके लिए जो सोल्यूशन सेट हो जाएगा क्या हो जाएगा, क्योंकि सोल्यूशन सेट हमें बताना है, तो one two three four and five also, क्योंकि यहाँ पे इक्वल लगा हुआ है। तो आई होप ये चीज़ समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्या है, three x minus two is less than nineteen minus four x. यहाँ पे भी हमें लाइक टर्म्स को एक साथ लिख लेना है। तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे माइनस में है तो थ्री एक्स माइनस है तो प्लस हो गया फोर एक्स, और ये नाइन लेस देन नाइनटीन उधर माइनस में था तो ये भी प्लस में आ गया तो टू हो गया। तो यहाँ पे इसको फर्दर सॉल्व करोगे तो क्या हो जाएगा, seven x is less than twenty one, ठीक है। यहाँ पे x की वैल्यू क्या आ जाएगी, x की x is less than three आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे x is less than three हो जाएगा। तो इसका सोल्यूशन सेट अगर आप बनाएंगे तो क्या हो जाएगा, वन एंड टू, ये इसका सोल्यूशन सेट हो जाएगा। तो आई होप पहला क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, इफ़ द रिप्लेसमेंट सेट, यहाँ पे दे रखा है एक रिप्लेसमेंट सेट, देख सकते हैं आप, इसको हम रिप्लेसमेंट सेट ही बोलते हैं, और जो हम सॉल्व करते हैं बाद में ये ये आपका सॉल्यूशन सेट हो रहा है। ये मैंने पिछली वीडियो में बहुत अच्छे से डिटेल कर रखा है, एक्सप्लेन कर रखा है। और हमें बताना है कि ये और सेट ऑफ होल नंबर्स है, ठीक है। If the replacement set is the set of whole numbers, तो हमें सॉल्व करना है इक्वेशन को, एक इन इक्वेशंस को सॉल्व करना है। Seven minus three x is greater than equal to minus one by two, ये दे रखा है, ठीक है। अब इसको सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे, सेम लाइक टर्म को हम एक साथ लिख लेंगे, तो ये लिख सकते हैं कि minus three x is greater than equal to, ये इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा माइनस वन बाई टू, और ये प्लस में है, ये भी माइनस में हो जाएगा माइनस सेवन, ठीक है। तो इसको फर्दर सॉल्व करोगे तो टू सेवन जा फोर्टीन होता है, माइनस वन और माइनस फोर्टीन माइनस फिफ्टीन हो जाएगा, तो minus three x is greater than equal to minus fifteen by two, ठीक है, ये चीज आ जाएगी। इसके बाद इसको और फर्दर सॉल्व करोगे तो क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पर, यहाँ पे भी माइनस में है, यहाँ पे भी माइनस में है। पहले बताया गया है कि अगर दोनों साइड माइनस है, अगर हम उसको साइन में करेंगे, उसको अगर हम डिवाइड करेंगे तो क्या होने वाला है, क्योंकि साइन चेंज हो जाएगा, रिवर्स हो जाएगा। अगर दोनों, अगर पॉजिटिव हो या दोनों नेगेटिव हो, अगर दोनों की साइन अगर हम चेंज करेंगे तो क्या हो जाएगा, वो रिवर्स हो जाएगा। तो ये हो जाएगा आपका x, अब यहाँ ये थ्री इसको फाइव डिवाइड कर देगा तो x is less than equal to five by two हो जाएगा, x is less than equal to five by two हो जाएगा, ये इसका वो हो जाएगा आंसर, ठीक है। अब यहाँ पे रिप्लेसमेंट सेट पता था कि होल नंबर्स है तो वो हो गया। अब इसमें अगर हम लिखें टू फाइव बाई टू को क्या लिख सकते हैं, टू पॉइंट फाइव लिख सकते हैं, ठीक है। यहाँ इक्वल टू लगा हुआ है तो हम ये लिख सकते हैं, इसका जो जो सोल्यूशन सेट अगर हम इसका कहें तो क्या हो सकता है, x is equal to zero, क्योंकि होल नंबर है तो जीरो आएगा, वन एंड टू, ठीक है, क्योंकि हम होल नंबर में टू पॉइंट फाइव तो लिख नहीं सकते, इसलिए जीरो वन टू आ जाएगा। इक्वल टू लगा था तो टू पॉइंट फाइव भी नहीं लिख सकते, क्योंकि बताया ना होल नंबर में क्या होता है, या तो टू थ्री यानी पूरा होल नंबर लिखेंगे हम, उसको हाफ या पॉइंट फाइव ऐसे नहीं लिख सकते हैं, इसीलिए इक्वल टू लिखा होने के बाद भी मैंने टू पॉइंट फाइव को नहीं लिखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है eighteen is less than equal to three x minus two, ठीक है। अब इसको फर्दर सॉल्व करोगे, लाइक टर्म्स को फिर से कर लो, तो ये माइनस टू है उधर भेज दीजिए, तो एटीन माइनस टू जो है प्लस में हो जाएगा, is less than equal to जो है थ्री एक्स, ठीक है, ये हो गया। इसको और फर्दर सॉल्व करोगे तो ये क्या आंसर आने वाला है इसका, देखिए ये आपका थ्री है, इधर जाएगा तो ये हो जाएगा twenty by three is less than equal to x, ये वैल्यू आ गई। अब इसको पता है यहाँ पे भी ये जैसे होल नंबर ऑलरेडी पहले लिखा हुआ है, इसको हम सॉल्व करेंगे तो ये देखिए थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन यानी सेवन से कम रहने वाला है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे बात की क्या कही गई है, x उससे बड़ा है, उससे बड़े सारे नंबर है, तो हम ये लिख सकते हैं x की वैल्यू जो है कि सेवन तो होगा नहीं, क्योंकि नहीं सेवन आ जाएगा, सिक्स थ्री सिक्स जा एटीन यानी सिक्स नहीं हो सकता, सेवन हो सकता है, तो सेवन, क्योंकि अगर इसको हम लिखेंगे तो देखिए क्या हो जाएगा, सिक्स होल और टू बाई थ्री, तो ये होल नंबर है सिक्स, बाकी उसके आगे ये नहीं लिख सकते, ठीक है, इक्वल टू लगा है लेकिन six whole two by three तो लिख नहीं सकते, और उससे बड़ा नंबर हमें लिखना है तो seven eight nine ten eleven and so on, ऐसे हम लिखते चले जाएंगे। तो ये इसका सॉल्यूशन सेट हो जाएगा। आई होप ये भी क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, find the largest value of x for which two x minus one is less than equal to nine minus x and x belongs to whole number. ये वैल्यू दे रखी है। सेम उसी तरीके से हम इसको भी सॉल्व करेंगे। यहाँ पे पहले इसको हम मल्टीप्लाई करा लेते हैं, तो देखिए क्या आ जाएगा, two x minus two is less than equal to nine minus x, ये लिखा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे एक ही inequation है, लाइक टर्म को एक साथ कर देंगे तो ये होने वाला है two x plus x is less than equal to nine plus two, okay. तो ये जो वैल्यू आएगी वो फर्दर आ जाएगी three x is equal to three x is less than equal to eleven, जिसको हम लिख सकते हैं x is less than equal to eleven by three, ये लिख सकते हैं। एक्स होल नंबर से बिलोंग करता है और हमें पता है यहाँ पे वैल्यू इसकी क्या है, एक्स की वैल्यू यहाँ पे जैसे अगर हम लिखें इसको तो three whole two by three, ठीक है, और ये इससे क्या है, इनसे छोटे नंबर्स हो सकते हैं, इनसे छोटे नंबर हो सकते हैं, तो लार्जेस्ट वैल्यू अगर हम इसकी कहें तो क्या हो सकती है, क्योंकि इक्वल लगा है इनसे छोटे तो लार्जेस्ट वैल्यू थ्री ही हो सकती है जी, यही इसका आंसर हो जाएगा, क्योंकि three whole two by three तो हम मैक्सिमम से मैक्सिमम थ्री को हम लिख सकते हैं, इससे ज़्यादा हम नहीं लिख सकते, यानी इससे छोटे ही नंबर लिखेंगे। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, if the replacement set is the set of real numbers, सारे रियल नंबर्स के सेट है, मान मैं लिख दूं x belongs to real number, ठीक है, और रिप्लेसमेंट सेट है जैसा कि देख सकते हो, तो हमें इसको सॉल्व करना है। तो देखिए हमें पता है पहले से ही कि अगर हम चाहे मल्टीप्लाई करें नेगेटिव से, कोई भी नेगेटिव एक्स का, जैसे कोई भी नेगेटिव नॉन वेरिएबल टर्म से अगर हम इसको मल्टीप्लाई करते हैं या डिवाइड करते हैं तो साइन रिवर्स हो जाएगा। तो चलिए मैं इसको यही करता हूँ, मैं यहाँ पे डिवाइड कर देता हूँ, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, x is equal to, ऐसे भी कर सकते हो, डायरेक्ट इसको भेज के भी कर सकते थे, ठीक है, is less than equal to four आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि माइनस से माइनस कैंसिल आउट हो जाएगा, तो x is less than equal to four आ जाएगा। अब हमें इसका सॉल्यूशन सेट लिखना है, ठीक है। अब सॉल्यूशन सेट इसका क्या हो सकता है, सॉल्यूशन सेट अगर हम लिखेंगे तो हम लिखेंगे x सच दैट, पहले x is equal to अगर हम लिख दें तो हम ये लिखेंगे सॉल्यूशन सेट इसका कि x such that x belongs to real number, ठीक है, x belongs to real number and अब यहाँ पे देखिए क्या लिखा, x is less than equal to four, क्योंकि सेट बिल्डर फॉर्म में तो हम इसी तरीके से लिखते हैं ना, x is less than equal to four. अगर हमें रोस्टर फॉर्म में लिखना होता तो हम इसको ओपन कर देते, तो ये इसका सॉल्यूशन सेट बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, eight minus three x is less than equal to twenty, ठीक है। अब इसको भी हम लाइक टर्म को एक साथ कर लेंगे तो क्या हो जाएगा, ये Minus three x is less than equal to twenty plus minus eight आ जाएगा, ठीक है। वहाँ प्लस में था, यहाँ माइनस हो गया, माइनस एट। अब इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो आएगा minus three x is less than equal to twenty minus eight, twelve बचेगा। अब यहाँ पे देखिए सेम वही फिर से प्रॉब्लम कि यहाँ पे क्या करना है, मुझे माइनस से डिवाइड करना पड़ेगा। अगर मैं माइनस से डिवाइड करूंगा तो क्या आ जाएगा, x इज, ये साइन रिवर्स हो गया, मतलब अब ग्रेटर देन इक्वल टू, और यहाँ माइनस फोर हो जाएगा, क्योंकि इसको जब हम माइनस प्लस डिवाइड करेंगे तो माइनस आएगा। तो ये वैल्यू आ गई। अगर अब इसको हमें लिखना है तो कैसे सॉल्यूशन सेट अगर हम लिखेंगे, इसका सॉल्यूशन सेट अगर हम लिखें तो कैसे लिखेंगे सेट बिल्डर फॉर्म में, तो हम लिखेंगे x such that x belongs to real number, क्योंकि वो ऑलरेडी लिख रखे हैं रियल नंबर होगा सेट, ठीक है। तो ये इतना तो कॉमन है, फिर यही हम सेम लिख देंगे and x is greater than equal to minus four, ये इसका आंसर हो जाएगा। तो आई होप ये भी समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट चलते हैं। अब नेक्स्ट क्या दे रखा है, x plus three by eight is less than x minus three by five. अब इसको सॉल्व करेंगे तो कैसे करेंगे, देखिए x plus three divide by eight is less than x minus three divide by five, मैं इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करा दूंगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा फर्दर फाइव एक्स प्लस फिफ्टीन और ये इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा is less than eight x minus twenty four. ये सेम अब वही क्वेश्चन बन गया, लाइक टर्म्स को एक साथ लिख लेंगे तो फाइव एक्स और माइनस एट एक्स लिखेंगे, five x minus eight x लिखेंगे इज लेस देन यहाँ पे माइनस ट्वेंटी फोर और ये प्लस फिफ्टीन है तो ये माइनस फिफ्टीन हो जाएगा, ठीक है। ये इसको सॉल्व करोगे तो आ जाएगा वहाँ माइनस थ्री एक्स और इज लेस देन यहाँ पर क्या है माइनस थर्टी नाइन हो जाएगा, माइनस थर्टी नाइन। अब इसको फर्दर सॉल्व करोगे तो पता है साइन चेंज हो जाएगी, क्योंकि हमें माइनस से इसको डिवाइड करना है या इसको इधर भेज देंगे तो ये हो जाएगा x is greater than, क्योंकि साइन रिवर्स हो जाएगा, x is greater than thirteen. इसका भी हमें अगर सॉल्यूशन सेट लिखना है तो क्या लिखेंगे, देखिए x such that x belongs to real number and x is greater than thirteen, and लगाने के बाद x is greater than thirteen, ये इसका आंसर हो जाएगा। तो आई होप ये भी बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो फिलहाल आज के वीडियो में इतना ही, और अगर आप लोगों को मेरा एक्सप्लेनेशन समझाने का तरीका अगर अच्छा लगा है, अगर आप लोगों को समझ में आया है तो प्लीज़ इसे लाइक करिए, शेयर करिए एंड सब्सक्राइब करिए, और हाँ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए जिससे मेरे द्वारा बनाई गई इस वीडियो की सारी लेटेस्ट अपडेट आप लोगों को मिलती रहे। और इसको शेयर करिए जिससे दूसरों की भी हेल्प हो सके, और लाइक करते रहिए साथ में ही, जिससे मुझे आपके लाइक से बहुत मोटिवेशन मिलता है, एनर्जी मिलती है, एनर्जी का काम करता है हमारे लिए वो, और उससे हमें और मोटिवेशन मिलता है एक अच्छे से अच्छे टॉपिक पे अच्छा वीडियो बनाने के लिए, अच्छा कंटेंट तैयार करने के लिए, हार्डवर्क करने के लिए मुझे मोटिवेट करता है। तो प्लीज़ उसे लाइक भी करते रहिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।